अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel with a new video that is on cohesive devices. Cohesive devices क्या होती है और उनकी कौन सी types होती हैं, उन types को हम आज की वीडियो में स्टडी करेंगे। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को अभी से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। और अगर आपको आज की ये वाली वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। Cohesive devices क्या होती है? Cohesive devices बेसिकली इनको linkingwords कहा जाता है या फिर इनको कनेक्टर्स कहा जाता है या फिर इनको लिंकर्स कहा जाता है। तो ये ऐसे वर्ड्स या ऐसे फ्रेजेस होते हैं जो रिलेशनशिप बताते हैं बिटवीन पैराग्राफ्स या between different sections of a single text, या एक ही स्पीच के डिफरेंट सेक्शंस हैं तो उनके बीच में जो रिलेशनशिप है वो cohesive devices के थ्रू बताए जाते हैं, क्योंकि ये लिंक करने के लिए यूज़ होते हैं। एक पार्ट ऑफ the text को दूसरे पार्ट ऑफ the text के साथ लिंक या कनेक्ट करने के लिए यूज़ किया जाता है, तभी तो ये कनेक्टर्स भी कहलाते हैं। हमारे पास कुछ cohesive devices की एग्जांपल्स हैं जैसे कि but, meanwhile, however, nevertheless, in contrast, finally, similarly, equally, definitely, in fact, however. ये सारे जो है ना ये हमारे पास cohesive devices हैं। मगर ये इनका जो फंक्शन होता है ना या इनकी जो types होती हैं cohesive devices की, वो अकॉर्डिंग टू द फंक्शंस होते हैं। अब वो फंक्शंस कौन से होते हैं हम उनको स्टडी करेंगे और इनकी types को स्टडी करेंगे। लेकिन उससे पहले cohesive devices की मैं एक एग्जांपल आपके सामने शेयर करती हूँ। Netflix has many movies and web series and it is only nine dollar. अब यहाँ पे एंड जो है वो एक कनेक्टर है, कनेक्टर के साथ वो एक कोहेसिव डिवाइस है, क्योंकि वो Netflix has many movies and web series को कनेक्ट कर रहा है। It is only nine dollar. एक आइडिया ऑफ अ टेक्स्ट या एक idea of a part of a text को दूसरे आइडिया के साथ कनेक्ट कर रहा है। अब हम अगर फंक्शंस की बात करते हैं तो सबसे पहला फंक्शन ये है कि अगर आप सिमिलैरिटी शो करना चाहते हैं तो तब आप कौन सी कोहेसिव डिवाइस यूज़ करेंगे। तब सिमिलैरिटी शो करने के लिए जो कोहेसिव डिवाइस यूज़ होंगी वो होंगी similarly and equally also to. लेकिन अगर आप किसी भी आइटम को एक सीरीज़ के अंदर इंट्रोड्यूस करवाना चाह रहे हैं तो तब आप कौन से कोहेसिव devices यूज़ करेंगे। फर्स्ट, एक सीरीज़ के अंदर आप बात करें ना, first, first of all, in first place, in addition, एक नई चीज़ को सीरीज़ के अंदर इंट्रोड्यूस करवाने तो इन एडिशन यूज़ करेंगे, in second place, secondly, then third, in third या इन थर्ड प्लेस या थर्डली, या लास्ट पे अगर कोई चीज़ एट द एंड है तो फाइनली। तो ये सब आप एक सीरीज़ के अंदर न्यू आइटम्स को इंट्रोड्यूस करवाने के लिए ये वाले cohesive devices यूज़ करेंगे। देन थर्ड फंक्शन है कि अगर आप किसी चीज़ को कंपेयर कर रहे हैं।
तो आप उस कंपैरिजन के लिए कौन से कनेक्टर्स या कौन से cohesive devices यूज़ करेंगे? उस कंपैरिजन के लिए आप यूज़ करेंगे but, however, by comparison, meanwhile. तो ये वाले कनेक्टर्स या ये वाले cohesive devices कंपैरिजन के लिए यूज़ होते हैं। देन लास्ट पे जो फंक्शन है, आप एम्फसाइज करें, किसी चीज़ पे जोर दे रहे हैं, ठीक है, किसी आइडिया पे, किसी बात पे जोर दे रहे हैं, तो तब आप टेक्स्ट के अंदर कौन से कनेक्टर्स या कौन से cohesive devices यूज़ करेंगे? In fact, certainly, obviously, absolutely, definitely, ये वाले। तो ये थी आज की वीडियो cohesive devices पे कि cohesive devices क्या होती है और उनकी कौन सी types होती हैं और किन फंक्शंस के अकॉर्डिंग कौन कौन से कनेक्टर्स या cohesive devices यूज़ होती हैं। होप सो आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।